हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel VIP study IQ में स्वागत है। तो आज हम डिस्कस करेंगे लेयर्स ऑफ Atmosphere. काफ़ी इजी टॉपिक है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं, बहुत छोटा सा टॉपिक है, ठीक है, इजीली डिस्कस कर लेंगे। तो चलो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले Atmosphere. Atmosphere क्या होता है? Atmosphere जो होता है वो बहुत सारी गैसों से मिलकर बना होता है। इसमें जो सबसे अधिक मात्रा जो होती है वो हमारी नाइट्रोजन की होती है। वो कितनी होती है? Seventy eight point zero seven, ठीक है। और ऑक्सीजन की twenty point nine three percent, argon की zero point nine three percent, carbon dioxide की zero point zero three percent. अब डिस्कस करते हैं कि जो Atmosphere होता है उसकी पांच परतें होती हैं, यानी कि लेयर होती हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। एक एक करके सबको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिस्कस करेंगे ट्रोपोस्फेयर को। ट्रोपोस्फेयर क्या होता है? ट्रोपोस्फेयर हमारी लैंड से बारह किलोमीटर तक की जो ऊंचाई होती है उसको हम ट्रोपोस्फेयर कहते हैं। ये सबसे निचली परत होती है। जितनी भी मौसम संबंधी घटनाएँ इसी में होती हैं, बारिश का होना, बिजली का चमकना और ग्रीन हाउस इफेक्ट इसी में होता है। अब ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है? जो हमारा सन होता है, सन, उससे जो सोलर रेडिएशन जो हमारी पृथ्वी पे आती हैं, फिर वो बैक होके रिफ्लेक्ट होके जाती हैं। जब वो बैक होके जाती हैं उसमें से कुछ तो चली जाती हैं, लेकिन कुछ जो होती हैं, जो हमारी ग्रीन हाउस गैसें होती हैं, वो उनको एब्जॉर्ब कर लेती हैं, जिसकी वजह से, जिसको हम ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। और उसकी वजह से जब वो एब्जॉर्ब कर लेती हैं तो जो हमारा धीरे धीरे पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैंने ये आपको छः स्टेप बना दिए हैं, एक बार आप खुद देख लेना, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर जो होता है वो हमारा बारह किलोमीटर से पचास किलोमीटर के बीच में होता है। इसमें जो लेयर जो होती है इसमें टेम्परेचर जो होता है कांस्टेंट होता है, इसलिए इसको हम समताप मंडल भी कहते हैं हिंदी में। और इसमें वेदर संबंधी कोई घटना नहीं होती, ओजोन लेयर इसी में प्रेजेंट होती है और एरोप्लेन वगैरह इसी में चलते हैं, ठीक है। अब ओजोन लेयर क्या होते हैं? ओजोन लेयर यानी कि एक लेयर होती है जो मतलब हमारी सन से जो अल्ट्रावायलेट रेड रेज आती हैं उनको हमारी पृथ्वी पर पहुंचने से पहले रोकती है, ठीक है, जिसकी वजह से हम हमें बहुत सारी बीमारी होने से बचते हैं। अब मेसोस्फेयर, मेसोस्फेयर क्या होती है? मेसोस्फेयर मतलब पचास किलोमीटर से अस्सी किलोमीटर के बीच में होती है और ये जो होती है सबसे ठंडी परत होती है। इसमें ये डेस्ट्रॉय कर देती है मेट्रॉइड्स को। मेट्रॉइड्स क्या होते हैं? मेट्रॉइड्स जिनको हम कहते हैं उल्का पिंड, यानी कि अंतरिक्ष में जो बड़े-बड़े पत्थर होते हैं वो जब पृथ्वी की तरफ आते हैं तो ये जो लेयर होती है वो उनको डेस्ट्रॉय कर देती है, यानी उनका खात्मा कर देती है, उनको मतलब पृथ्वी तक पहुंचने नहीं देती मेसोस्फेयर। डिस्कस करते हैं थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर जो होती है वो अस्सी किलोमीटर से छः सौ चालीस किलोमीटर के बीच में होती है। इस लेयर में आयंस प्रेजेंट होती है, जिसकी वजह से जो हमारी रेडियो एक्टिव वेव होती हैं, रेडियो वेव होती हैं, वो रिफ्लेक्ट होके वापस आती हैं और सैटेलाइट इसी में लॉन्च की जाती है। अब एक्सोस्फेयर, एक्सोस्फेयर क्या होती है? ये सबसे अंतिम परत होती है, यानी कि इसको बहिर्मंडल कहते हैं और इसमें हाइड्रोजन और हीलियम की अधिकता होती है, ठीक है। अब हम फिगर के माध्यम से देखेंगे।
जैसे सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर में जैसे आप बादल दिख रहे होंगे, मतलब इसमें वेदर कंडी वेदर संबंधी फिनोमिना होंगे, जैसे बारिश का होना, बिजली का चमकना। अब स्ट्रेटोस्फेयर जिसमें एरोप्लेन चल रहा है आप देख रहे होंगे, इसी में ओजोन लेयर पाई जाती है। मेसोस्फेयर जिसमें मतलब मेट्रॉइड्स आते हैं, मैंने बताया था अंतरिक्ष से जो आते हैं जिनको ये ख़त्म कर देती है। और फिर थर्मोस्फेयर जिसमें हम सैटेलाइट वगैरह लॉन्च की जाती हैं, और एक्सोस्फेयर जिसमें ऊपर हाइड्रोजन और हीलियम की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। ये बहुत छोटा सा टॉपिक था और ज़्यादा भी इसमें कुछ था नहीं। ठीक है, तो आप इसे अच्छे से एक दो बार देख लेना ताकि आप भूलें नहीं। ठीक है, बस कुछ नहीं था इसमें, तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नए को अगली बेहतर एक और बेहतर क्लास में। ठीक है, तो गुड बाय।